हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है एक और नए वीडियो में। गाइज आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप विदाउट आधार otp या वोटर कार्ड के otp के आप अपना आधार कार्ड या वोटर कार्ड को कैसे डाउनलोड करेंगे। दोस्तों अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको पता होगा कि आधार कार्ड अगर आप डाउनलोड करते हैं तो आपको माय आधार से आपको डाउनलोड होता है। देन अगर आप वोटर कार्ड को डाउनलोड करते हैं तो आपको जो है वोटर पोर्टल आई मीन आपको N V S P dot in की वेबसाइट पे जाना पड़ता है, वहीं से आपका जो वोटर कार्ड डाउनलोड होता है। बट दोस्तों उसमें क्या होता है, आपको दोनों में आधार कार्ड और वोटर कार्ड में डाउनलोड करते वक्त आपको otp देना होता है। आई मीन आपका जो है मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए आधार कार्ड और वोटर कार्ड से, तभी आप डाउनलोड कर सकते हैं। बट दोस्तों एक तरीका है जिसकी मदद से आप इजीली जो है बिना आधार otp या वोटर कार्ड के otp के आप आधार कार्ड या वोटर कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों वो तरीका है प्रिंटिंग पोर्टल का तरीका। दोस्तों ये तरीका जो है इसमें आप बिना otp के तो आप डाउनलोड कर सकते हैं ईजिली, बट दोस्तों एक प्रॉब्लम इसमें ये है कि ये जो है एक इनलीगल तरीका है, ये लीगल तरीका नहीं है। लीगल तरीका वही है, आपको otp डालना पड़ेगा, वही लीगल तरीका है। बट दोस्तों अगर आपका काम है, अगर आपको इंस्टेंट ज़रूरी है कि हमको ये डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो आप प्रिंटिंग पोर्टल का सहायता ले सकते हैं। दोस्तों प्रिंटिंग पोर्टल में क्या होता है, आपको प्रिंटिंग पोर्टल का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, एक या डेढ़ सौ का आपको सब्सक्रिप्शन होता है लाइफ टाइम के लिए। वहाँ से आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स को आप इशू करवा सकते हैं, चाहे वो आधार कार्ड हो या वोटर कार्ड हो या पैन कार्ड हो या कोई भी डॉक्यूमेंट्स हो, वहाँ से आप इशू करवा सकते हैं। बट दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये डॉक्यूमेंट्स कहीं पे अगर आप ऑफिशियली यूज करते हैं तो ये जो है आपके लिए वैलिड नहीं होता है, इसको वैलिड नहीं माना जाता है। बट हाँ, आपको कहीं दिखाना है, कहीं जीरोक्स देना है तो इसका आप इजीली यूज कर सकते हैं। आप इसमें जो है प्रिंटिंग पोर्टल में आप डम्मी भी आप बना सकते हैं, किसी का भी आप dummy Aadhaar card, voter card, PAN card बनवा सकते हैं ईजिली, कोई दिक्कत नहीं होता है। तो दोस्तों प्रिंटिंग पोर्टल का यूज कैसे करना है इस पर मैं आपको वीडियो नहीं बना सकता क्योंकि ये एक इनलीगल तरीका है। अगर मैं इस पर वीडियो बनाता हूँ तो इसमें मेरे youtube channel पर इस वीडियो पर कॉपीराइट आ सकता है। बट दोस्तों मैं इसका तरीका बता सकता हूं कि आपको किस तरीके से आपको अपना पैन कार्ड या आपका वोटर कार्ड या आधार कार्ड को डाउनलोड करना है बिना otp के। तो सिंपल इसके लिए आपको अपना क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपको सिंपल गूगल में टाइप करना है यहाँ पर printing portal and printing portal जैसे आप सर्च करते हैं तो आपको बहुत सारे वेबसाइट देखने को मिल जाता है। तो आप इसमें से किसी भी वेबसाइट पर क्लिक कीजिएगा तो आप यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। बट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अच्छे वेबसाइट जो इसका है प्रिंटिंग पोर्टल का, जिसमें बहुत सारे लोग इसमें रजिस्टर करके डाउनलोड करते हैं, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। उस पर आप तीन चार वेबसाइट का मैं लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप किसी पे भी आप सब्सक्रिप्शन लेकर डाउनलोड कर सकते हैं। बट मैं आपको बता दूं ये इनलीगल तरीका है, इसमें आप डाउनलोड करते हैं तो, तो आपको जो है लीगल नहीं माना जाता है। इस डॉक्यूमेंट जो आप इशू करवाएंगे इस वेबसाइट से, प्रिंटिंग पोर्टल से, आप इसे कहीं पे भी यूज नहीं कर सकते हैं। मीन्स कोई कहीं पे आपको, जैसे मान लीजिए अगर आपको कहीं पे इसको दिखाना है तो आप दिखा नहीं सकते हैं, ये लीगल तरीका नहीं है। बट दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपको लीगल तरीके से अगर आपको अपना आधार कार्ड या voter card download करना है तो इजी प्रोसेस है, आप मोबाइल नंबर जुड़वा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होता है। आपका मोबाइल नंबर जो है वो सात दिनों के अंदर जुड़ जाता है। आधार कार्ड में आपको मोबाइल नंबर जुड़वाने के लिए आपको सीएससी सेंटर वगैरह, आपको आधार कार्ड सेंटर वगैरह जाना पड़ता है। बट वोटर कार्ड में आपको मोबाइल नंबर जुड़वाने के लिए आप ऑनलाइन तरीका ही है, आप ऑनलाइन ही अपने मोबाइल नंबर जुड़वा सकते हैं और आपका जो है वो सात दिनों के अंदर मोबाइल नंबर जुड़ जाता है। मोबाइल नंबर कैसे जुड़वाना है इसके लिए हमारे youtube channel पर वीडियो अपलोड है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस वीडियो को आप जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। बट लास्ट में आपको यही बताना चाहूँगा कि मैं इसका प्रोसीजर नहीं दिखा सकता, इसलिए मैं आपको करके नहीं दिखाया कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, बट आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं, बस इतना ही। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।